किसान भाई और नमस्कार मैं हूँ डॉक्टर अनिल कुमार्तियागी और आप सब का हर्दिक श्वागत है अमेजिंग किसान से रहाए आज है 26 मई दिन है रविवार और आज हम अपने अम्रूत की दुबारा कटिंग करेंगे जिसकी हमने 15 फरवरी को मैंने दिखाया और दो और वीडियो की दिखाई थी जो मैंने 45 दिन बाद दिखाई थी और एक अभी पिछले सब्ता दिखाई अब आपको मैं दिखाऊंगा कि मेरे पास क्या-क्या समान है और क्या-क्या हमें तैयारिया करना है यह मेरे पास कटर है एजिटी जो मैंने आपको दिखाया था यह ज इंफेक्शन नाव किशन भाईव यह देखिए यह वेस्डी कंपोजर है मैं एक बाल्टी यह 20 लिटर की है लगभग 15-20 लिटर की बाल्टी है मैं इसमें डालूगा यह मेरे पास एक इस्प्रेयर है जिसमें मैंने आधा पानी और आधा वेस्डी कंपोजर रखा हुआ कटिं एक वर्मी कंपोस्ट है और यह एक अन्य चीज है जो मैंने एक करीब एक महां हो गए यह वो सर्षो के खली जो मैंने भी होई थी इसका पानी मैं स्प्रेय किया था इंपर जड़ में भी दिया था तो वो बचा हुआ है वो भी में डाल आई यह आप देखते हैं कि हम इस प गया है इसमें तो चलिए पहले हम कटिंग कर लेते हैं और फिर इसके बाद हम इसमें खाट पाने की वेवस्ता है किसान भाई यह देखें ध्यांसे मैंने इसमें जो साखाई छोड़ी हुई थी एक दो ती चार पाँच छे साथ आठ नो दस त्यारा साखाई यहां पर इस स तो रहानल की सी बुरे रंकी है यहां निसान आते हैं तो लगबग 10प ले लीजिए आप इसको यहां तक लेनरे एक फिटके यहां कर लेते हैं और एक विपर هम इसको वही तिर्शा कट लगाते हैं यहां से यह जो कल्ला है लास्ट वाला इस्से थोड़ा उपर ले ले ल कर लेकिन जिस प्रकार कुम्हार मिट्टी को छेट छेट कर एक बर्चन बनाता है उसी प्रकार हम इसकी पहुद अच्छी कैनोपी बनाएगे कि इस प्रकार मैंने यह अगर आपकी बहुत ज्यादे ना बढ़ी और कटिंग नहीं करना चाहते हैं तो आप एक काम और कर सकते हैं जैसे यह लास्ट की इसकी यह जो जहां से कल्ले निकल रहा है यह लास्ट वाला इसको इस प्रकार तो इसका क्या होगा कि तोड़ने के और यह काफी बढ़ चुकी है काटने का नियम जैसे मैंने अपनी भाग दो जो मेरी पुष्टक है उसमें भी लिखा है अम्रूद की बागवानी भाग दो कटाई छटाई शिचाई और खाच प्रबंदन जो मेरी ई-बूक है लिखा है उसमें बताया है कि यह जो आपकी सा लाबर है तो हम इसको यहां को काट करें यह साथ आया है यह मेरी बोनस वाली साथ आयते और यह मेरी इसकी कटिंग पूरी हो जोड़ी अब इसकी एक बार मेरे को देख भाल जब करनी पड़ेंगी जब इसमें कल्ले निकलेंगे जब कल्ले निकलेंगे तो यह बहुत ज्यादा रूप में निकलेंगे तो मुझे उन में से सरजन करना पड़ेगा मुझे उन में से सलेक्शन करना पड़ेगा और यह देखना कि यह ध्यान अठ्चे कि कोई कल्ला ना तूटा है कजरें करें हम दोवर्से चोटा है इसलिए हम इस प्रकार कर्यों करें. अगर दो के बढ़ा है और ऐस प्रदीयों की फसल ही Straight द खोती है तो पेड़ को पानी देना बंद कर दिया जाता है, उसके चारोगरफ निराईुड़ाई कर देते हैं जैसे हमने की लिए और उसको पानी देना बंद कर देते हैं, तो मई तक उसके 80-80% पत्ते जो हुने डॉप हो जाते हैं, तो उसके बाद मई में लगबग आप 10 मई से ल तो आप उसकी उसमें खाद परबंधन कर दीजिए जो थोड़ी बहुत ही कटाई छटाई है वो कर दीजिए और उस कटाई छटाई के बाद पानी देने के बाद आपको जूम से उसमें कल्ले निकलने शुरू हो जाएगे और आपकी बहुत अच्छे फ्लावरिन शुरू होगी आपकी वो सर्दियों में आपको बहुत अच्छे प्लावरिन पहला काम हमने कर लिया यहां पर हम आज हमारे पास पेस्ट नहीं है मैं अगर आपके पास काम है तो काम करता है बहुत अच्छी चीज़ है इस पर कोई मख्षी मच्छड नहीं बैठेगा और यह पूरा मैं नहीं आज है कि ज्यादे मुश्किल काम नहीं है करिए आपको मजाएगा सर्दियों में अमरूल खाएगे यह सब जो है ना पत्ते है यह प्रकर्ति की चीज़ है प्रकर्ति को देजिए अब यह मेरे पास वर्मी कमपोस्ट है कि घर को ले कि यह में इसमें डाल दूंगा कि कमपोस्ट वर्मी कमपोस्ट कुछ जादे भी हो जाए कोई फरक नहीं पड़ता कम नहीं होना चाहिए इसमें कम से कम 15 किलो चाहिए तो वर्मी कमपोस्ट दस या वबर भी खाज़ता कम से कम 20 किलो डादा यह मैंने डाल अम मैं इसको अच्छी तरह आपको चलाए पत्ते भी सड़ जाएगा बहुत अच्छा काम करेगा बहुत अच्छी नाइट्रोजन का काम करेगा यह मैक्समें यह तापके मनें अम मैं स्मर्ट यह मिठ्टी करों यह देखेश प्रकार्ट क्विस्वर्ट यह ताप्ट करना अख वैस्दी कमपुजर का कल्चर से मैं शूट लगे और फिर इसमें बहुत पानी दाओ दिखाओ किसान भाहियों मुझे काफी फॉन मिलते हैं फोटो भी मेरे बात पहिज आते हैं कि हमारा मैस्दी कमपुजर का कल्चर में कुछ रंग अजीब है कुछ खराब हो गया है यह देखे यह लगबत दो महां पुराना कल्चर इतना बढ़िया कल्चर मेरे हाँ कोई भी किसी भी किसम का इसमें कोई फ्लाइज मक्वी वगरा नहीं है लेकिन मैं ढखकर रखता हूं और उसके आसपा स्फाइख होग रखता हूं किसान भाई यो एक चीज़ का बहुत अच्छा थान रखना है एक खाद लगाने के बाद में मैंने सिर्फ अभी वर्मी कंपोस डाला है चुकि मेरे पास आज ओन मीट मीट मील जो है नहीं है या नीम की खली है वो नहीं है अगले सनीवार को मेरे खेत में जो मेरा फार्म है महां पर कारिये होगा यह दोनों चीज़ उपलब होगी तो उनको मैं बाद में लगा लेकिन खाद देने के बाद आपको परचुर मातरा में इसमें पानी चाहिए यानि शिचाई बहुत अच्छी कर तो मैंने देखे एक बाल्टी उसकी डाली ती वैसी जंपो देखे और इस प्रकार पानी डाली तो आज इसमें पानी बहुत अच्छी तरह चाहिए और एक और थानक्ते जो इस प्रकार के नीचे सूट वगारा हूं कोई इनको हटाने अब आप देखना इसको धीरे-धीरे कल्ले निकलने शुरूप होंगे इसमें और कल्लों के साथ साथ आपको भी खुरूशी मिलेजी और सर्वियों में खुद अच्छे मुरूर आएं जैसे ही कल्ले निकलने शुरूप हों तो आप यह ध्यान जरूर रखिए कि आपके पास वेस्टी कमबोजर 50% का इस्प्रेश सब्ता में केज़बार वस्चे लगे 50% से सुरूप करिए जब पत्त हो जाती है नमी बनाई रखनी है हमें इसकी जड़ों में अब नमी बनाई रखनी है कि उसी से इसके कल्ले निकलने में मदद अभी भी अगर आपके कोई परसन है तो आप मुझे अवस्चे लिखे उनका जवाब देका मुझे बहुत पूश्य धन्यवाद नमस्कार जैहें यप